नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है। आप एक पुरुष जातक हैं और यहाँ पे बहुत अच्छी चीज देखिएगा, जो आपका ये बुध का पर्वत है शानदार स्थिति में है, बहुत अच्छे परिणाम देने की स्थिति में दिखाई दे रहा है। अगर और ग्रह भी धीरे-धीरे अच्छी स्थिति में आते हैं, जिसका मैं बहुत प्रॉपर तरीके से वैज्ञानिक आपको उपाय दूँगा, ज्योतिष विज्ञान का जो शानदार उपाय है, तो निश्चित ही इस बुध की वजह से आने वाले समय में जिस भी काम में आप हाथ डालेंगे ज्यादातर उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे, ये आपका बुध बता रहा है। हर तरह की जो परिस्थितियाँ हैं उनको भली भांति समझेंगे और अपने जीवन काल में अगर योजना बनाकर चलेंगे तो इसका विशेष लाभ आपको होगा। और एक ऐसे गुण आपके अंदर स्थित होने वाले हैं धीरे-धीरे समय के साथ कि जो भी कार्य आप प्रारंभ करेंगे पूरा अवश्य करेंगे, अधूरे में नहीं छोड़ेंगे। और आपका बुध धीरे-धीरे कांति युक्त हो रहा है। इसकी जो रंगत है ना, इसकी जो खूबसूरती है ना, और जो इसका पुष्टता है, वो धीरे-धीरे अपने अच्छी स्थिति में आ रही है और इसका प्रभाव सीधा आपके मनोविज्ञान पे पड़ेगा। आपका मनोविज्ञान या मनोविज्ञान के फील्ड में आप माहिर हो जाएँगे, जो एक व्यापारी के लिए बहुत जरूरी होता है, अत्यंत आवश्यक होता है। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जान जाएँगे और व्यापारिक कार्यों में आने वाले समय में आपको विशेष सफलता भी प्राप्त होगी। ये आपका बुध का प्रभाव कह रहा है, वाणी की शक्ति को बढ़ा रहा है। अब देखिएगा इसकी जो उंगली है ये पूरी तरह से झुक रखी है, एकदम रिंग फिंगर की तरफ, तो धन कमाने की ललक को जबरदस्त रूप में पैदा कर रहा है कि बनी रहेगी। और देखिएगा जिसके अंदर धन कमाने की ललक होती है ना, वो व्यक्ति कहीं ना कहीं से जो है अपने जीवन काल में धन कमा ही लेता है। और यहीं पे नहीं रुक रही ये, ये यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पहले पूर्व से ऊपर जा रही है, अत्यंत श्रेष्ठ। ये आने वाले समय की ओर इशारा कर रहा, भले ही कुछ समय ज्यादा लगेगा, लेकिन अपने जीवन काल में आप उत्कृष्ट व्यापारी होंगे।
श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होंगे। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स या कहें आप कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पर जीवन में श्रेष्ठ सफलता अर्जित करेंगे। अपने बलबूते पे आप अपने जीवन में अच्छी स्थिति में पहुंचेंगे, ये यहाँ पे दिखा रहा है। और कहीं ना कहीं कुछ बड़ा करने की आपके अंदर लालसा जाग रही है, इस वजह से आपकी जिज्ञासा प्रवृत्ति जो है जन्म ले रही है, इस वजह से। अब आप किसी भी क्षेत्र में हो, लेकिन आपकी जीवन रेखा से जो रेखा चंद्रमा पे जा रही है वो कुछ बेटर बता रही है। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ये आपकी जो है जीवन की रेखा इस तरह से आ रही है जो धीरे धीरे पुष्ट हो रही है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना बढ़ेगी, समर्पित रहेंगे। वहां से एक रेखा निकल करके चंद्रमा पे जा रही है। अब ये मत कहना इतने चिन्ह बन रहे हैं, ये है, ये सब अलग चीज है। जितने हथेली में चिन्ह बनते हैं, जितनी रेखाएं होती हैं, सबका थोड़ी फायदा मिलता है। कुछ केवल सपोर्ट के लिए होती है, कुछ उसको खराब करने के लिए होती है, ठीक है ना। लेकिन ये मुख्य है, जीवन रेखा से चंद्रमा पे रेखा जा रही है। अगर ऐसा व्यक्ति, मैं आपकी उसमें नहीं तो लेकिन एक उदाहरण कह रहा हूं, अगर अच्छा पढ़ा लिखा है और वो जो है टीचिंग का शौकीन है और ऐसी रिक्शा है, ऐसी रेखा है, तो ऐसा व्यक्ति शिक्षा के लिए विदेश यात्रा कर सकता है, इसकी संभावना बढ़ती है। लेकिन अगर व्यक्ति व्यापार कर रहा हो तो शिपिंग है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, या फूड बिजनेस, खाने पीने के व्यापार, ऐसे लोग इस चीज़ों में हाथ आजमा सकते हैं। ऐसे लोगों को तरक्की ज़्यादा मिलने की संभावना होती है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि अगर आप खाने पीने का या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर करते भी हैं तो थोड़ा आपको रुकना है। अभी बहुत बड़े रूप में आपका ये काम होगा, लेकिन रुकना क्यों है कि चंद्रमा अभी थोड़ा सा मध्यम स्थिति में बैठ रहा है और जो कार्यों को विस्तार देता है, धन धन की स्थिति को मजबूत करता है सूर्य, वो ऊर्जा विहीन है और शनि बेवजह की चिंताएं और हल्का अभाव की स्थिति पैदा कर रहा है। तो इन चीजों की और भी हम आएंगे और एक सरल तरीके से और बारीकी से हथेली का विश्लेषण करेंगे। एक एक चीज हम समझाएंगे, ऐसा समझाएंगे कि एक साधारण से साधारण व्यक्ति जो है इसमें समझ जाए और फिर उसको उपाय देंगे आपको। उससे पहले एक बहुत जरूरी सूचना मैं दे रहा हूं आप सभी दर्शकों को। देखिएगा, अगर आप अध्यात्म को वैज्ञानिक तरीके से और गहराई से समझना चाहते हैं तो हमने एक नया चैनल खोला है, दी Bhaskara Documentary. उसमें हम विभिन्न विषयों पे सामुद्रिक विज्ञान के तहत, जैसे हस्तरेखा है, बारीकी से एक फेस वीडियो बनाते हैं, उसको समझाते हैं। साथ साथ में जो ऐतिहासिक जगह है, जिनको ज़्यादातर आपने टीवी चैनलों में, यूट्यूब में नहीं देखा होगा, लेकिन वो बहुत ऐतिहासिक जगह है, उनका बड़ा ऐतिहासिक महत्व होता है। उन स्थानों की ओर जाके हम और उसके छोटी छोटी डॉक्यूमेंट्री बना के उस चैनल में डालते हैं, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं। उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। आप प्लीज़ सारे मेरे जो भी दर्शक हैं उस वीडियो में ज़रूर जाएं, उस लिंक पे ज़रूर जाएं, चैनल को थोड़ी देर वॉच करें और लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, उस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये बहुत ज़्यादा आशा रहेगी मेरी आप लोगों से। अब चलता हूँ थोड़ा हथेली पे। देखिएगा यहाँ पे ये थोड़ा सा जो है चीज़ों को समझिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपकी जो रिंग फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है, अब इसमें कैसे भी चिन्ह बन रहा हो, इस चिन्ह का मतलब नहीं रहता है। जब भाग ठीक होगा तो चिन्ह अपने आप अच्छा आएगा। अब यहाँ पे ये देखो, ये बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है, ऊर्जा सही रूप से प्रवाहित नहीं कर रहा है, ठीक है ना। और जब ये इस प्रकार से बैठा रहता है, व्यक्ति की महत्वाकांक्षाएं तो रहती है, बड़ा करना भी चाहता है, लेकिन उसके प्रयास सफल नहीं हो पाते हैं। ज़्यादातर चीज़ें कल्पनाओं में ही रह जाती है, इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। दूसरी बात है, जो व्यक्ति के अंदर क्वालिटी होती है, जो व्यक्ति के अंदर योग्यता होती है, उस तरह से चीज़ें निखर करके नहीं आ पाती है, उभर करके नहीं आ पाती है। तीसरी बात अगर हम यहाँ पे देखें, जो मेहनत आप करते हैं, जो परिश्रम आप करते हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आप लोगों को नहीं मिल पाता है। एक सहजता से, एक सरलता से ऐसे में रास्ता नहीं मिल पाता है। और आर्थिक स्थिति भी व्यक्ति की बहुत अच्छी नहीं रहती है रियल में, अगर आप प्रैक्टिकल रूप में देखें। दूसरी बात है, अगर ऐसा व्यक्ति व्यापार में जाता है तो व्यापार में जो विस्तार मिलना चाहिए, जो फैलाव मिलना चाहिए, जो नाम और यश होना चाहिए, वो नहीं हो पाता है, जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसे में आप अगर नौकरी भी कर रहे होते हैं तो नौकरी में वो वास्तविक ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो।
ठीक है ना? तो क्यों होता है? क्योंकि देखिएगा सूर्य सही तरीके से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं करता है और ये होता है हमारी दिनचर्या पे आधारित। कहीं ना कहीं हमारी दिनचर्या में कोई कमी है, हमारा रूटीन में कुछ कमी है, जिसके कारण हमारे जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है। और जब वो तालमेल में नहीं होते हैं तो चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की खुशहाली हो, चाहे जीवन का जो उत्साह होना चाहिए वो उत्साह हो, चाहे जीवन की वो वास्तविक ऊर्जा हो, इन चीज़ों की चिंता करनी पड़ती है। ये चीज़ें जो है बैलेंस अवस्था में नहीं रहती है। तो इसके लिए क्या किया जाए? देखिएगा, धन में वृद्धि के लिए अच्छी खासी वृद्धि हो, आर्थिक स्थिति मजबूत हो, और कार्यों में विस्तार के लिए सूर्य उपासना बहुत जरूरी होती है, ये मैं आपको दूंगा। और सूर्य को पूरी तरह से मजबूत स्थिति में लाने के लिए ये सारी जगह से शानदार परिणाम दे, इसके लिए एक दिव्य सूर्य क्रिया ये प्रॉपर तरीके की होती है, इसको मैं दूंगा। अगर आप सही से इस क्रिया को करते हैं तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जो जीवन है वो सहजता से चलेगा, सरलता से चलेगा। और फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें आपके साथ हमेशा बनी रहेगी। ये है। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो दूसरी बात है आपका शनि। शनि अच्छी स्थिति में है वैसे, लेकिन यहाँ पे हल्का उभर रहा है, तो बेवजह की चिंताएं कभी-कभी ये देता हुआ दिख रहा है। सुबह उठने में थोड़ा आलस्य की प्राप्ति करवा रहा है, लेकिन ये न भूलें कि इसमें जो है बहुत बड़ा एक जो है चतुष्कोण बन रहा है जो बहुत शानदार है। लेकिन ये स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और अध्यात्म की दृष्टि से, स्वास्थ्य की दृष्टि से ऐसा ये चमत्कार करता है व्यक्ति के जीवन में। अगर ऐसा व्यक्ति बार बार भी मौत के मुंह में चले जाए तो भी आश्चर्यजनक रूप से उभर कर आता है।
और अगर धार्मिक अध्यात्म में देखें, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, इस मनुष्य जीवन का वास्तव में गुण तत्व क्या है, इस मनुष्य जीवन का सही अर्थ क्या है और अपना अध्यात्म वास्तव में क्या है, व्यक्ति वैज्ञानिक तरीके से इन चीज को समझता है, इन चीज को जानने की कोशिश करता है और ये चीजें व्यक्ति को जो है दूसरों से थोड़ा हटके बनाती है, जो उसके व्यक्तित्व में चार चाँद लगाता है। तो ये चीजें बड़ी अच्छी यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये उंगली सीधी खड़ी है, सही अनुपात में खड़ी है, तो मेहनती है, कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है। मानसिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी आपकी, साथ में आध्यात्मिक स्थिति भी बहुत अच्छी रहेगी, ये मुड़ रही है तो धार्मिक भावनाएँ रहेंगी और कहीं ना कहीं ईश्वर में अच्छा विश्वास बना रहेगा। तो मानसिक स्थिति और आध्यात्मिक क्षमता बढ़िया, स्वाभिमानी, विवेकी, औरों की मदद करने वाले, बुद्धिमान और भाग्यवान व्यक्ति ये दिखाई देता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है, तो ये बताती है कि यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा भी ज़्यादा रहेगी। दोनों बराबर है। और इस समय ये बता रहा है कि धन और यश की भूख ज़्यादा है, पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत ज़रूरी दिखाई दे रहा है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही रहेगा, ये भी दिख रहा है। लेकिन इन उंगलियों के तीसरे पौरव में सब में जो है क्या है, छेद है। ये इस बात की ओर इशारा कर रहा है कि देखिएगा थोड़ा अपने खर्चीले स्वभाव पे लगाम लगा लीजिएगा। आपकी हथेली ऐसी है, कितना भी पैसा आ जाए हथेली में कभी पैसा नहीं टिक पाएगा। तो इसके लिए अपनी मैनेजमेंट की क्षमता अच्छी रखिएगा। अपने घर में जिसके हाथ में पैसा बचता हो, धन उसके हाथ में संभालने के लिए रखिएगा तो ज़्यादा फायदा होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है, सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी है। हृदय की लकीर सीधा देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है। सूर्य और शनि की स्थिति अच्छे आने पर, चाहे जीवन में जिस भी प्रकार से हो, चाहे व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे जो है कुछ और काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन भी आप व्यतीत करेंगे। लेकिन कुछ रेखाएँ ये इस प्रकार से यहाँ पे आ रही है, सहनशीलता की थोड़ा सा कमी रह सकती है, जल्दबाजी में काम कर सकते हैं, इसकी तरफ थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और दाम्पत्य जीवन के सुख में कमी आ सकती है, मैनेज करके रखिएगा। मस्तिष्क रेखा, एक से ज़्यादा स्रोतों से अर्थोपार्जन करने का प्रयास बहुत ज़बरदस्त आपके द्वारा हो रहा है। दूसरी बात है, प्रायो बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं। ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहते हैं। आपका जो मन है वो एकाग्रचित कम हो पाता है, लेकिन ये निश्चित है आने वाले समय में श्रेष्ठ सफलता भी आप हासिल करेंगे। लेकिन आपका मन भी बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहेगा, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस रेखा के बारे में हमने बता दिया है। करियर और धन की रेखा इस तरह से आती हुई आधी अधूरी है, पूरी नहीं पहुँची है। तो धन और करियर के मामले में अभी अस्थायित्व तो नहीं दिखाई दे रहा है। रात्रि के समय का मैं महालक्ष्मी का उपाय दे रहा हूँ, साथ में दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करिएगा, बहुत अच्छा लाभ होगा। ये रेखा आने वाले समय में बहुत बड़ी सफलता आपको देगी। एक तो दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा, आपके ऊपर भगवान की बहुत अच्छी कृपा बनी हुई है, इसका आप जो है अनुभव करेंगे। आप में बहुत अच्छी प्रतिभा, तीव्र बुद्धि का सृजन है, इसका लाभ आगे होगा। आपके अंदर सोचने की, आपके अंदर समझने की जो शक्ति है उसका लाभ प्राप्त करेंगे और व्यक्तित्व तो ऐसा निखर कर आएगा कि जो आपको प्रभावशाली बनाएगा। और आपको हनुमान जी की जितना हो सके उतनी भक्ति करनी है, जीवन में सब चीज़ों में जो है दिव्यता आएगी। अभी की अगर हम बात करें तो आपकी हथेली में एक दूसरे को काटती हुई रेखाओं का जाल बन रहा है और यही चीज आपको उठने नहीं दे रही है, यही चीज आपके सारी चीजों को दबा रही है और इसका सबसे पहला प्रभाव आपके मन और आपके मस्तिष्क पे पड़ रहा है। जहाँ उलझन की स्थिति, कन्फ्यूजन की स्थिति और निर्णय लेने की ताकत को ये छीण कर रही है, वहीं दूसरा प्रभाव ये आपके आर्थिक क्षेत्र पे दे रही है। आर्थिक रूप में ये बीमार करने का काम कर रही है, आर्थिक रूप से ये डैमेज करने का काम कर रही है। तीसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश कर रही है। और चौथा प्रभाव इसका आपके रिश्तों पे पड़ता हुआ दिख रहा है, थोड़ा सजग रहें, इसका उपाय करें, चाहे वो सामाजिक रिश्ते हों, चाहे वो व्यापारिक रिश्ते हों, चाहे वो कुटुंब के रिश्ते हों, चाहे वो परिवार के रिश्ते हों, कहीं ना कहीं उनमें कटुता आ सकती है।
तो उनको मैनेज रखने के लिए एक वनस्पति स्नान दे रहा हूँ, उस स्नान को जरूर करेगा, निश्चित ही लाभ होगा। और जो है पांचवा इसका प्रभाव आपकी डेवलपमेंट, आपकी प्रोग्रेस पे पड़ रहा है। कार्यों का न बढ़ना, कार्यों का फंस जाना, घूम फिर के वहीं पे आ जाना, सारे प्रयासों का जो है अधूरे में लटकना, ये सारी चीज़ें जो है इस वजह से है, इसको ठीक करिएगा। शुक्र का पर्वत अच्छी स्थिति में है तो अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, नए फैशन के प्रति, नए कपड़ों के प्रति, मार्केट में जो नई चीज़ें हैं उनके प्रति ज़्यादा रुझान रहेगा। और आने वाले समय में जहां कुटुंब का सुख मिलेगा, परिवार का सुख मिलेगा, उनका सपोर्ट अच्छा मिलेगा और कहीं ना कहीं चमक बढ़ेगी। मंगल दोनों आपके बहुत अच्छा है, हल्का क्षण भंगुर वाला गुस्से से बचें, गुस्सा ज़्यादा आ सकता है, लेकिन पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। आपका बृहस्पति भी धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है, इसका लाभ होगा। लाभ क्या होगा कि या एक तो सूर्य मजबूत होने पर व्यापार में बड़ा लाभ मिलेगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी और मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छी आएगी। परिवार की तरफ से अगर कोई चिंता है, धीरे धीरे वो आने वाले समय में खत्म होगी। इसके बारे में हमने बता दिया, इसके बारे में बता दिया, बुध के बारे में पहले बता दिया। चंद्रमा की स्थिति देखें, हाँ ये धीरे धीरे अब ठीक हो रहा है। तो कुछ ही समय बाद आप देखेंगे कि आपका मन जो कमजोर रहता था, खराब सा रहता था, वो मजबूती की ओर आ रहा है, इसके आपको संकेत मिलने बैठ जाएंगे। कॉन्फिडेंस लेवल आपका निश्चित तौर पे अच्छा बढ़ने वाला है। शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी धीरे धीरे बहुत अच्छा हो रहा है, आप क्रिएटिव ज़्यादा होंगे, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी बढ़ रही है, सकारात्मक सोच ज़्यादा प्रभावी रहेगी, हावी रहेगी, इसका लाभ हो रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके भी और ऑडियो के माध्यम से भी आपके व्हाट्सएप नंबर पे भेज रहा हूँ। करने की कोशिश करें, ज़बरदस्त लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।